राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं हूं preeti maheshwari और आप सभी का मेरे इस YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। और कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और ईश्वर करे आप सभी लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि आज की वीडियो में मैं आपके साथ क्या शेयर करने वाली हूँ। तो देखिए, हरियाली तीज बहुत ही नज़दीक आ चुकी है, तो आज मैं इस वीडियो में आपके साथ Laddu Gopal ji के लिए हरियाली तीज के लिए मैंने क्या-क्या तैयारियां की हैं, आज उसकी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो ये एक छोटा सा Laddu Gopal ji का हरियाली तीज का एक शॉपिंग हॉल है। आपको ये वीडियो कैसी लगी, आपको Laddu Gopal ji की ड्रेस, Attachment या कोई भी चीज़ कैसी लगी, ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हमने Laddu Gopal ji के लिए हरियाली तीज के लिए जो है क्या-क्या तैयारी करी है। तो एक-एक करके जो है हम चीज़ों को देखना शुरू करेंगे। तो ये है Laddu Gopal ji की, देखिए हरियाली तीज के लिए जो मैंने ड्रेस खरीदी है, ये वो ड्रेस है। ये बहुत ही प्यारी और बहुत ही खूबसूरत है और हरियाली तीज के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। और ये है सेम ड्रेस छोटे Laddu Gopal ji की, और मैं दोनों Laddu Gopal ji के लिए सेम ड्रेस ही ख़रीदना पसंद करती हूँ। और ये देखिए, ये है इसकी चोली, ये है इसका पटका, और दोनों Laddu Gopal ji की ड्रेस जो है देखिए बिल्कुल सेम है, बहुत ही खूबसूरत है। और ये है Laddu Gopal ji के कड़े जो बिल्कुल ड्रेस की मैचिंग के ही हैं, तो आप इन्हें जो है किसी भी ड्रेस पर वियर कर सकते हैं। और ये है Laddu Gopal ji के लिए जो है हार, जो एक ही पैकेट में दो मुझे मिले हैं और बहुत ही प्यारे, बहुत ही खूबसूरत हैं। और आप इस ड्रेस पे या किसी और ड्रेस पे भी इनको पहना सकते हैं। और ये है हमारे Laddu Gopal ji की बहुत ही प्यारी, बहुत ही खूबसूरत सी इयरिंग। मुझे हैंगिंग इयरिंग जो है बहुत ही पसंद है। आपको कैसी इयरिंग अपने Laddu Gopal ji के लिए पसंद है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और आपको ये कैसी लगी ये भी बताना। और ये है Laddu Gopal ji के मुकुट में लगाने की Attachment, जिन्हें आप जो है किसी भी pagdi में लगा सकते हैं। और ये मैंने Laddu Gopal ji के लिए देखिए ड्रेस की मैचिंग के ही मुकुट खरीदे हैं, जिनमें बहुत ही प्यारा स्टोन और जरकन का वर्क हुआ हुआ है। और इस ड्रेस पर भी ये मैच हो रहे हैं। और मेरी एक ड्रेस और है जिसे मैं जन्माष्टमी पर पहनाऊंगी। आपको ये कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। और मैंने Laddu Gopal ji के लिए एक और जो है pagdi खरीदी है, मुकुट खरीदा है, जो इस ड्रेस के साथ बिल्कुल मैच होता है। और ये है हमारे Laddu Gopal ji के लिए कर्ली Hair. मुझे Laddu Gopal ji के लिए कर्ली Hair बहुत पसंद है। आपको कैसे Hair पसंद है वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। और ये है हमारे Laddu Gopal ji के लिए नाइट सूट, जो मैंने अपने Laddu Gopal ji के लिए ख़रीदे हैं। और ये है एक अभ्यंग पेस्ट, जिसे जो है आप Laddu Gopal ji को स्नान कराने में यूज़ कर सकते हैं। और आप चाहें तो इस अभ्यंग पेस्ट से राधा कृष्ण जी अगर आपके पास पीतल के हैं या कोई भी चांदी की आपकी चीज़ है तो आप उसको भी जो है चमकाने के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। इससे लड्डू गोपाल जी की जो है मूर्ति बहुत ही खूबसूरत हो जाती है। और ये देखिए इसको कैसे इस्तेमाल करना है ये भी इस पर लिखा हुआ है। और ये था हमारा लड्डू गोपाल जी का बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा एक छोटा सा हरियाली तीज का शॉपिंग हॉल। तो ये आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और आपने अपने लड्डू गोपाल जी के लिए हरियाली तीज के लिए क्या-क्या तैयारी करी है वो भी मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए अब हम जो है वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलेंगे आने वाली नेक्स्ट वीडियो में, जिसके अंदर हम हर लड्डू गोपाल जी के साथ हरियाली तीज जो है सेलिब्रेट करेंगे। और आपने कैसे करी अपने लड्डू गोपाल जी की हरियाली तीज की तैयारियां और आप कैसे सेलिब्रेट करेंगे हरियाली तीज लड्डू गोपाल जी के साथ, ये मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। तो हम जो है नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जहां पर हम अपने लड्डू गोपाल जी के लिए हरियाली तीज जो है उनके साथ मिलकर मनाएंगे। तो तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्णा।